नमस्कार, आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। हमारी पहली खबर बंगाल से। वाम फ्रंट ने ब्रिगेड रैली से किया शक्ति प्रदर्शन। पुलिस ने जाति सूचक गालियाँ दी और प्रताड़ित किया, कहना है नौदीप कौर का। रसोई गैस के फिर बढ़े दाम, उज्ज्वला से मिले महिलाओं के सम्मान का अब क्या होगा। हमारी चौथी और आखिरी खबर कोरोना अपडेट। देश में 24 घंटों में 15,510 नए मामले, एक्टिव मामले बढ़कर 1.68 लाख हुए। कोलकाता के ब्रिगेड परेड मैदान में मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के नेतृत्व में रविवार को हुई वाम सेक्युलर मोर्चा की रैली में लाखों लोगों का हुजूम उतरा। पूरा मैदान लाल झंडे और बैनर से पटा हुआ था। ब्रिगेड मैदान एक लाल समंदर में बदलता दिखा। वहां मौजूद लोगों का उत्साह देखने लायक था। लोगों का ये हुजूम लगातार बंगाल केंद्र की निरंकुश होती सत्ता को चुनौती दे रहा था। आपको बता दें कि वाम दलों की ये ब्रिगेड रैली बंगाल चुनाव के संदर्भ में और भी महत्वपूर्ण थी। इस रैली की सफलता के लिए वाम फ्रंट ने पूरी ताकत झोंक दी थी। अभी कुछ दिनों पहले राज्य की राजधानी कोलकाता में माकपा के युवा संगठन डीवाईएफआई के नेतृत्व में हजारों लोगों ने सचिवालय की तरफ मार्च किया था, जिस पर पुलिस ने बर्बर लाठीचार्ज किया था और सैकड़ों वाम युवा कार्यकर्ता गंभीर रूप से घायल हुए थे। इस बार विधानसभा चुनाव में सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस का मुकाबला भाजपा और नवगठित वाम सेक्युलर गठबंधन से है। वाम गठबंधन ने पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव के लिए अपने अभियान की शुरुआत कोलकाता के ब्रिगेड परेड ग्राउंड में एक बड़ी रैली के साथ की है। वाम फ्रंट ने नेताओं ने रैली में सांप्रदायिक तृणमूल और भाजपा को हराने का आह्वान किया तथा राज्य में औद्योगिक विकास की शुरुआत के साथ ही रोजगार सृजन सुनिश्चित करने के लिए जनहित सरकार मुहैया कराने के लिए तीसरे विकल्प की आवश्यकता पर भी बल दिया। पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय ने 26 फरवरी को श्रम अधिकार कार्यकर्ता नौदीप कौर को जमानत दे दी थी। कौर को 12 जनवरी को हरियाणा के सोनीपत जिले में एक औद्योगिक इकाई का कथित तौर पर घेराव करने और जबरन उगाही के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। दिल्ली के प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई। नौदीप ने यहां NewsClick से बात करते हुए बताया कि उन्हें जेल में प्रताड़ित किया गया था और जाति सूचक गालियां भी दी गई।
नौदीप, आप ये बताएं कि 12 तारीख से आप जेल में रहीं और आपने और आपके तमाम साथियों ने ये भी बताया कि आपको प्रताड़ित भी किया गया।
पूरा जो दौर है वो कैसे आप देखती हैं और क्या चीज़ आप हमारे साथ शेयर करना चाहती हैं?
देखिए, जब बारह तारीख को मैं जेल में गई हूँ, जेल से बाहर की जो घटनाएं हैं मैं वैसे काफ़ी बता चुकी हूँ कि हम लोग क्यों मज़दूरों की लड़ाई लड़ रहे थे, क्यों किसानों की सपोर्ट कर रहे थे। लेकिन जब मैं जेल के अंदर गई तो वहाँ पे मैं जो बुटाना रेप केस वाली लड़कियों से मिली और भी बहुत सारी महिलाओं से मिली, तो पता चला कि पुलिस का ये ये चीज़ें बहुत पहले से और बहुत आम है। थानों में रेप करना और महिलाओं का शोषण करना और रिमांड करना जेंट्स पुलिस का, और वो भी बहुत बुरे तरीके से हाई लेवल पे।
जैसे आपको आपको भी जो अरेस्ट किया या आपके साथ जो प्रताड़ना की वो भी मेल पुलिस थी या महिला पुलिस आपको गिरफ्तार करके ले गई थी?
जी आ, मेल पुलिस थी। जब मुझे गिरफ्तार किया तब भी मेल पुलिस थी और जब मेरा रिमांड हुआ तब भी मेल पुलिस ही थी। और जब मुझे जेल में छोड़ने गए तब या फिर हॉस्पिटल में तब जो फीमेल पुलिस को लेके गए, वरना बहुत बुरे तरीके से अंदर तो जेंट्स पुलिस के द्वारा ही मारा गया है और जाति सूचक गालियाँ दी गई और बहुत भद्दे भद्दे वर्ड बोले गए और प्राइवेट पार्ट पे भी मारा गया और मतलब अलग अलग तरीके से टॉर्चर भी किया गया।
तो उन्होंने जो मारा, वो मारने वाले पुलिस ही थे जो प्राइवेट पार्ट्स पे भी मार रहे थे?
जी, पुलिस वाले थे।
नहीं, मेल पुलिस वाले थे?
जी, मेल पुलिस वाले थे। मतलब मेल पुलिस जब मुझे पकड़ा है तो वो टारगेट कर करके ये बोल रहे थे कि आप लोगों का हक नहीं बनता है कि आप मज़दूरों की आवाज़ बनो या फिर आप हमारे खिलाफ खड़े हो, आपका काम है सिर्फ जो वही वो करो, गटर साफ़ करना, कंपनी में काम करना, आप सिर्फ यही का काम कर सकते हो और ज़्यादा काम नहीं है। और जो गंदी गालियाँ दी गई जो मैं नहीं यूज़ कर पाऊँगी यहाँ पे, जो पुलिस का पुलिस का काम होता है गालियाँ देना, वो तो वो उन्होंने किया ही है। और मतलब ज़बरदस्ती साइन करवाना, खाली पेपर पर भी साइन करवाना ताकि जो बाकी मजदूर अधिकार संगठन के लोग हैं उनको फंसाने की कोशिश की गई। ये बोला है कि Nodeep Kaur के साथ पचास साठ या चालीस पचास लोग ऐसे अन्याय करके मतलब पुलिस ने आ, किया है।
खुला छोड़ा है उसमें, खुले छोड़े हैं।
जी
जो सेक्सुअल वायलेंस की बात आपने कही है और तमाम साथियों ने कही है, उसकी लेकिन जांच इसलिए भी नहीं हो पाई क्योंकि बहुत दिन तक आप जेल में थी शायद।
जी, क्योंकि मेरा मेडिकल नहीं बना बनने दिया उन लोगों ने। जब मुझे पकड़ा गया तो मेरे सिर पे बहुत सारी चोटें थी, तो उन लोगों ने जब हॉस्पिटल में लेके गए तो सिर्फ नॉर्मल रिपोर्ट पता नहीं किस तरीके से उनको बोला, लेकिन ऐसे घुमा के वापस ले आए और वहाँ पे मुझे करनाल जेल में छोड़ दिया। जब मेरी राजवीर से मुलाकात हुई, राजवीर को मैंने बोला कि मेरे बहुत सारी चोटें हैं और मेरा मेडिकल नहीं हुआ है और मुझे दवाई की ज़रूरत है। तो राजवीर ने फिर वकील से बात करी, हमारे लॉयर से बात की, फिर वहाँ से कोर्ट से ऑर्डर लेने के बाद चौदह दिन के बाद मतलब मेरा मेडिकल हुआ है। उसमें बहुत थोड़े निशान रह गए थे, लेकिन निशान थे, लेकिन जो ज़्यादा निशान थे वो काफ़ी मिट चुके थे और जो दर्द था, जो गुम चोटें हैं वो वो नहीं लिखी गई। और उन्होंने बोला कि हम गुम चोट नहीं लिख सकते, चाहे कितना भी दर्द हो रहा हो गुम चोट नहीं लिख सकते, सिर्फ निशान लिख सकते हैं। तो निशान लिखे गए, लेकिन अगर पहले ही दिन मेरा मेडिकल होता तो वो उसमें ज़ाहिर होता कि किस तरीके का मेरा रिमांड हुआ है।
उज्ज्वला योजना के पोस्टर पर महिलाओं के लिखी ये बातें अब सिर्फ पोस्टर के कागज तक ही सिमट कर रह गई हैं। गैस सिलेंडर को महिलाओं के सम्मान से जोड़ने वाली मोदी सरकार अब इसकी बढ़ती कीमतों पर मौन साधे हुए है। बीजेपी की तेज तरार नेता स्मृति ईरानी, जो यूपीए सरकार के दौरान इन मसलों को लेकर काफी सक्रिय रही थी और गैस सिलेंडर लेकर धरने पर भी बैठती थी, अब उन्होंने महिला एवं बाल विकास मंत्री बनने के बाद अपनी आंखों पर पट्टी बांध ली है। आपको बता दें कि सरकारी तेल कंपनियों ने आज यानी 1 मार्च को फिर गैस सिलेंडर की कीमतों में बढ़ोतरी की है। यह बढ़ोतरी सिर्फ कैटेगरी के सिलेंडर में की गई है। बीते महीने फरवरी में घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम 3 बार बढ़ाए गए थे। इस साल के शुरुआती 2 महीनों में भी अभी तक बिना सब्सिडी वाला सिलेंडर 125 रुपए महंगा हुआ है। हालांकि बावजूद इसके सरकार लोगों को अच्छे दिन का सपना दिखाने में मस्त है। खबरों के मुताबिक घरेलू गैस सिलेंडर की कीमत में 25 रुपए की बढ़ोतरी की गई है, जबकि कॉमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों में 19 रुपए का इजाफा हुआ है। बढ़ी हुई कीमतों के साथ बिना सब्सिडी वाले गैस सिलेंडर का दाम नई दिल्ली में 819 रुपए हो गई है। वहीं कोलकाता में 845.50 रुपए और चेन्नई में 835 रुपए हो गया है। फिलहाल उज्ज्वला योजना एक ऐसा पेड़ बनकर रह गई है जिसकी सिंचाई क्रियान्वयन के साथ ही सरकार करना भूल गई है और अब सिर्फ पत्तों के दम पर इसकी वाहवाही की जा रही है। फल कब लगेंगे इस पेड़ पर किसी को नहीं पता। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार यानी 1 मार्च को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 15,510 नए मामले सामने आए हैं और 106 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश में कोरोना से पीड़ित 11,288 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में 4,116 मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कुल मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ ग्यारह लाख बारह हजार दो सौ इकतालीस हो गई है, जिनमें से संक्रमण के कारण अब तक एक लाख संतावन हजार एक सौ संतावन मरीज अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में कोरोना से पीड़ित संतानवे दशमलव शून्य छह फीसदी यानी एक करोड़ सात लाख छियासी हजार चार सौ संतावन मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर एक दशमलव पाँच एक फीसदी यानी एक लाख अड़सठ हजार छह सौ सत्ताईस हो गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना के इक्कीस करोड़ अड़सठ लाख अंठावन हजार सात सौ चौहत्तर सैंपलों की जांच की गई है, जिनमें से छह लाख सत्ताईस हजार छह सौ अड़सठ सैंपलों की जांच पिछले 24 घंटों में हुई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।